सब्सक्राइब कीजिए महेश टेकनिकल चानल को प्रेस कीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के दिए लेडिस जेटमन्स हेई नमस्कार दोस्तो मेरा नमें महेश आप देख रहे हैं महेश टेकनिकल तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लिए लिके आया हूँ एक ट्रेबल रॉम तो मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप किस तरसे अपने रेड्मी 3S, 3S Prime और 3X Phone में ट्रेबल रॉम को इंस्टॉल कर सकते हो तो गाइस ट्रेबल रॉम इंस्टॉल करने के लिए आपके फोन का बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए और कस्टम रिकवरी इंस्टॉल होनी चाहिए तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दू कि अग ट्रेबल रॉम और ट्रेबल रिकवरी आपको दोनों डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तो आप सिंप्ली वन क्लिक में डाउनलोड कर सकते हैं तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दू कीट आपका फोन ट्रेबल सपोर्टेड है या नहीं तो उसे चेक करने के लिए जिसका नाम है ट्रेबल चेकर तो आपको इस एप्लिकेशन की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो यहां से आप चेक कर सकते हैं कि आपका फोन जहें बता सपोर्ट करता है या नहीं ट्रेबल रॉम को तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर अनसपोर्टेड है ट्रेबल रॉम तो गाइस ट्रेबल रॉम का यूज करके आप जनरिक सिस्टम इमेज़ को अपने एंड्रोइट फोन में इंस्टॉल कर सकते हो अगर कोई भी गूगल नया एपडेट लाता है जिसे एंड्रोइट पी तो आप इसली उसे इंस्टॉल कर सकते हो तो चलिए करना है तो उसके लिए सबसे पहले आप क्या किजिए आप सबसे पहले अपने फोन का बैक अप कर लिजिए तो आपको सिंप्ली बैक अप सेक्शन पर जाना है यहां से आपको अपने बैक अप को ले लेना है और SD card में save कर लेना है इनकेस अगर flashing process में कुछ भी गरत हो जाता है तो आप easily इसे recover कर पाएंगे तो जैसे आपको backup हो जाए तो आपको simply जाना इन्स्टॉल सेक्शन में यहां से मैं अपने SD card को सिलेक्ट कर लेता हूं और यहां पर install image पर यहां पर क्लिक कर देता हूं तो यहां पर इंस्टॉल यहां पर आप देख सकते TWRP टे ट्रेबल रिकवरी नहीं है गाइस तो simply मैं आपर navigate कर लेता हूं TWRP सपॉटे तो आपको सिंपली आपको जाना है और रिकवरी पे आपको बूट कर लेना है तो आपकी जो अब फोन है वह बूट हो जाए गी त्वेडल रिकवरी में तो आप देख सकते हैं यहाँ पर recovery में हम आ चुके हैं तो अब बात आती है guys ROM को install करनी की तो guys इस recovery के मदद से आप directly भी कोई भी ROM flash कर सकते हैं with treble ROM तो आप treble ROM के साथ साथ कोई और ROM भी है तो वो आप flash कर सकते हैं आपको simply wipe section में जाना है यहां से आपको सारी चीज़े टिक कर लेनी है internal के साथ साथ guys तो यहां पर एक new option आपको मिलेगा vendor का तो guys vendor का मतलब आपने जो TWRP recovery install की है तो इसलिए वो vendor option यहां पर आ चुका है तो यहां पर मैं sd card को select कर लेता हूँ तो आप मैं वहीं पर हूँ तो आप देख सकते हैं आप लाइन जोस 15.1 unofficial treble ROM यहां पर दिखाई दे रही है तो मैं इसे select कर लेता हूँ कि अगरे तो यहां पर फ्लाशिंग कंप्लीट हो चुकिए तो हम यहां पर डैल्विक कैच इसको clear कर देते हैं और simply आपर reboot system पे क्लिक कर देते हैं तो यह कुछ आपकर टाइम लेगा थोड़ा wait कर लेते हैं तो हमारा phone बूट हो चुका है इस treble ROM में तो हम इसे फटा-फट से setup वक्त कर लेते हैं तो हमारा phone बूट हो चुका है तो चलिए हम ट्रेबल चेकर application को install कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं कि हमारा phone अब ट्रेबल सपोर्ट करता है यह नहीं करता है तो मैं यहां से सकते हैं यहां पर सपोर्ट बता रहा है तो इस तरीके से आप अपने फोन को जो है वर ट्रेबल सपोर्ट बना सकते हैं अब आप इस रॉम का यूज करके अपने Android phone के अंदर GSI यानि की जैनरिक सिस्टेम में जिसको इंस्टॉल कर सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से दुकाईद अगर आपको यह वीडियो पसंद आती से हो लाइक कीज़े शेर कीज़े सब्सक्राइब कीज़े हमारे चैनल को जिसके आना में महेश टेक निकर्स थैंक धूsmर्च झाच झाच वचर थैंक